चेहरे पर मासूमियत और दिल में खतरनाक इरादे लिए डायन एक बार फिर हो गई है तयार आज है डायन रूबी और अंच की महंदी की रस्म रूबी को इस खुबसूरत ग्रीन लहंगे में देख आप समझ ही गए होंगे कि अपने मकसद की और काम्याबी से बढ़ती रूबी के लिए ये मौका कितना खास है आज मेरी महंदी की सर्मेनी है और आप देख सकते हैं कि मैंने काफी महंदी का थीम जो की ग्रीन होता है रूबी हाथों पर महंदी लगवाने के लिए तयार बैठी है लेकिन यहीं तो है ट्विस्ट अब रूबी कोई आम लड़की तो है नहीं डायन है और डायन के पैर सीधे होते हैं क्या नहीं न तो देखिए कैसे रूबी सभी से अपने पैर छिपाने की कोशिश कर रही है रूबी किसी को भी अपने पैर नहीं दिखा सकती कहीं रूबी का ये राज ना खुल जाए इसके लिए रूबी चलती है एक चाल रूबी मेहंदी से भरा कटोरा अपनी ड्रेस पर गिरा देती है ओमाइगोड तुम्ही मेरा पूरा दिर पर बात कटिया तुम्हे वा भई वा इसे कहते हैं शातिर डायन आखिरकार अपना राज खुलने से रूबी ने बचा ही लिया वैसे मेहंदी की रस्म के लिए तयार हुई रूबी आज बेहत खुबसूरत भी लग रही है चलिए रूबी से उनकी खुबसूरती का राज हमारा मतलब है उनके लुक के बारे में जान लेते हैं जो की बहुत खुबसूरत है और यह कड़े हैं लास्टाइ मैंने छूडियां पहनी थी इस बार मुझे कड़े दिये हैं और यह मेरी वो डायन वाली अंगूटी यह बहुत खुबसूरत नेकलस दिया है मुझे इस बहुत खुबसूरत पासा या अंबांग टिक का जो भी इसे कहते हैं वो और यह आज तो आप बाल बाल बच गई लेकिन यह चुपने चुपाने का सिलसिला आखिर कब तक चलेगा पता नहीं मुझे कब तक लेकिन धूबी बचते बचाते यहां तक पहुँच गई है जो कि it's a very good thing लेकिन पता नहीं कब तक कब तक होगा कब तक टिकेगी रूबी और उसका रास कब तक रास जाएगा I don't डायन मोहना को लोट कराना है अपना बेटा अंच पाना है जिसके लिए अंच की शाधी डायन रूबी से होनी जरूरी है अब देखना यह है कि डायन की काली शक्तियां जीतती है या विदेश्री की भक्ती मुंबई से जारा खान की रिपोर्ट